लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करांती 1825 से 1875 तक हुए उन करांती कारियों की कहानी से प्रेरित है जो इतिहास के पन्नों में कर्मगती करते हुए अमर हो गए ये कहानी उस पहले गुम नाम करांती कारी किसान की है जिसने भारत माता को आजाद करने की शपत उठाई और आजादी की मशाल जलाई कौन था वो? कौन थाद बारत माता करांती है हुआ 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 है कि आपने कहा था कि अगर आज में आप तक पहुंच जाओं तो आप ये मान लेंगे कि मैं तयार हूं हाँ तुम तयार हो इसलिए तयार किया था मुझे इन खेतों के लिए इस धर्ती मा के लिए जिसकी आबरू को अंग्रेजों ने रहुंदा मैं मैं कुछ समना नहीं सुना ये खेत कभी अपने थे ये जमीन अपनी थी इस पे हम किसान हल चला थे धर्ती के गीत काते आज कुछ भी तो अपना नहीं न गीत अपने हैं न खेत मतलब गोर से सुनो बिटी ये कहानी तब से शुरू होती है जब अंग्रेज एक बहान अगसाए की तरह बहते आ रहे थे इस एरादे से के वो सारे हंदुस्तान को अपने मुठी में कैद कर ले उनके मनसूबों की काम्याबी के लिए जरूरी था कि वो रियासत रामगह को अपने कब्से में करिये वाट सर महराज लक्षमन सिंग को अपने रियासत से बढ़कर हिंदुस्तान से प्यार है वह यह नहीं जानता कि अगर हमारी दोपे चली तो पांच मिनिट में रियासत का कुछ नहीं बचाएगा अब महराज की चिंदा मत कीजिए आज उनका छोड़ा भाई कोवर शमशेर सिंग आपके हजूर में हाज़र होगा कैसे उनको लाएगा आपके पास उनका साला शम्भू से शम्भू का दिमाग दोधारी तलवार है पहन की कसम जीजा जी नहल तो महल अगर मैं इस रियास्त का राजह नहापको बना दूना तो मेरा नाम भी शम्भू से नहीं है वो कैसे हमारी जरूरत उनके सर्थामस फुरी करतेंगे आज आप खुद अपने कानों से सुन लीजिए कि क्या कहते हैं उनके सर्थामस हम आपकी मदद करेगा आप हमारी मदद करो I mean समझ गया या समझाओं शंबू का दिमाग दो धारी तलवार है कल कुवर शमशेर सिंग अपने महाराज को समझा देंगे कि वो आपकी बात माले क्यों शमशेर जी भाई साब मैं हमारे भाई ने गलस सौदे के लिए वादा दिया है लेकिन हम आपको जूटा नहीं होने देंगे कह दीजिए इन से आज एक बरस के लिए हम अपने बंदरगाह के इस्तेमाल की इजाज़त देते हैं लेकिन इस शर्ट पर इंगलिस्तान से आने वाले जहाजों में दारूद नहीं होगा मलता है तेरी माँ हम पे है मेरी माँ तो लो जैमा काती जो लो जैमा काती जो इदर पे आए हो खाली ना जाए सबके कान गलती सबके दुख्ये मलती हमें आशे रो वाली मर्दो जोले खाली हमें आशे रो वाली मर्दो जोले खाली च किसानों के सरदार न जाने तुम्हारे पुर्खों ने देवी मा की कि तनी पुजा की है देवी मा की चर्णों में ज़द तुम्हारी जगे है, वो ना हमारी है, ना राज घराने की पुजारी जी, वो देखिए हमारी बेहन चारू मती भगवान ने तीन बार मा बनने का मौका दिया, मगर ये मा न बन सकी इस बार फिर उमीद बन दी है, वरना इनके पती, फतेगड के महराज चंपक सिंग जी दूसरी शादी कर लेंगे देवी मा पर विश्वास रखे महराज, देवी मा के प्रताप से, हम जैसे पापियों की जोली संतान से भर गई तो फिर आप तो हम क्या हैं, आप महराज हैं, और हम मामूली किसान इस जमीन पर हल चलाने वाले बीमा काका, यह ने को, यह ने को, यह क्या है? अले मापने, यह तो बहरूत है, बहरूत, बहरूत यूँ, जोला कनाया, सरदार, जहाजों में बहरूत बहरा है, बहरूत कनाया की मौत का हिसाब चुकता करना होगा, जहाजों से सवान उतारना है महराज ने बंदरगाह की इजाज़त देने से पहले, यह शर्त रखी थी कि इंगलिस्तान से आये हुए जहाजों में बारूत नहीं होगा तुम्हारा काम सिर्फ महराज की आग्या का पालन करना है हमारा कटब महराज की आग्या की रक्षा करना भी है मैं पूछता हो किस पर चलेगा यह आया हुए बारूत किस पर चलेगा यह अंग्रेजी बारूत हिंदोस्तान के सीने पर महराज महराज अंग्रेदों ने आपकी आपका पालन नहीं किया विश्वास घात कर रहे हैं वो बंदरगाह पर बारूत उतारा जा रहा है महराज जबके आपका फैसला था ऐसा नहीं होगा यह अनर्थ है महराज इस अनर्थ को रोकना होगा आपके चलों की सोगन्द है महराज किसी ने हमारे महराज का खून कर दिया किसी ने नहीं खून तमने क्या है देवी मा की सोगन्द है यह खून मैंने नहीं किया साला यह खून तुम ही ने किया है इस भयानक मौत से तुम बच सकते हो रियासत की कानून की मताबग मेरा फैसला भरी दर्वार में करना हो रहा दर्वार में तुम वही बोलोगे जो हम कहेंगे इदर देखो अगर देवी के इस वर्दान को अगर नीचे गिरा दिया जाए तो तुम्हारी बीवी के पेट में देवी का दूसरा वर्दान भी है पेट में देवी का प्रकॉप से डरो मुझे इस बात का बहुत दर्वार में इक्रार करता है कि उसके हाथ महराज के खून से रंगे हुए है जूट है यह हाथ नहीं महराज के खून के छीटे मेरी आत्मा पर है और अब आपके नए महराज शम्शेर सिंग जी आपको अपना फैसला सनाएंगे स्वर्ग्य महराज के बनाए हुए कानून के मताबग सांगा हम तुम्हें मौत के सजा देते हैं सबायो आज आज अश्नियाम है रियास्त में पूरी रियास्त मदुशाला बनी हुई है जाओ फियो और जियो जाओ हजूर दिल तो करता है सांगा इस संग्रेजी कमाल को तुम्हारी रगों में बहता हुआ हिंदोस्तानी खून पेश करूँ मगर नहीं शम्वू के हाथ मजबूर है और पर जूशे फांसी के सजा मिलनी हो उसे भला हम क्यू मारेंगे रियास्त के कानून का पालन करना हमारा करतवव्य है करतव्य का पालन करना कुट्टे से सिकhो क्या कुट्टा तो अपने मालिक की रक्षा करता है तुमने अपनी मात्र भूमी का सौधा कर लिया कुल हाई में लकडी का दस्ता न होता तो लकडी के कटने का रस्ता न होता लकडी तो कट गई सांगा अब तुम रात काटने की सोचो कल सुबे तुमें फांसी मिलने वाली है हे? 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 कल सूरस की पहली के रन तुमारी आखरी सांस खेंच लेगी हावाघी का डवता में हे तुमे हुष करrias बत्त apartments हुष एवůोक को rhymes with lazy कर लोब्डों की दो कर लाँ कर खमास देवी के स्वर्दान को अगर नीचे गिरा दिया जाए तो यही है न वो हाथ, यही है न वो हाथ, जो देवी के वर्दान पर उठा मादालो इसे, मादालो ज्वाई हैवा आए़ कर दो कि सांगा मर गया है बच्ची की बधाय हो रादा बधाय तो बच्चे के बाप को दी जाती है कहां है वो कहां है वो कहां है नजाने कौन सी मिट्टी का बना हुआ है भगवान उधर सांगा की जान ले ली इधर राधा को बेटा दे दिया भीमा हम सब का इस स्यासत से निकल जाना बहुत जरूरी हो गया है और वो भी आज ही तुम लोग वियासत को छोड़ कर भागना चाते थे तुम लोग गत्ता रहो अरुआ हो अरो रप तुम लोगो को अमारे गुलाम बनका रहना पड़ेगा गुलाम वो अच्छा, जो ज़वानों पच्च हैं और बुडे हमारे किसी काम के नहीं एक एक करके बुडे और बच्चों को गोली से उड़ादे मैने, मेरे बंचे को नहीं है। नहीर बंचे को नहीं है कर दो कर दो कर दो कर उसके बच्चे को मार डालो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कितर की कि दो कि रख़के को मर्टा लो है की आगशना इसके डक्षक देंहाँ मुं, मुं, मुं. हादाई! ता यू! समुंतर में जंदालोगे भुपता है! शिर्ट लास्बेकर भाराता है! अग्वार अगर किसी को पता चल गया कि चारू मति को फिर फिर मुर्था बच्चा पैदा हुआ है तू सांगा सांगा का बच्चा सांगा और उसका सारा परिवार सांगा ये चारू मति के लिए भेज़ा है जाओ सबको खबर कर दो कि चारू मति ने राजकौमार को जनम दिया है सांगा के साथ साथ उसका परिवार भी खत्म हो गया परिवार क्यों ये नंना राजकौमार जो है अब हम इसे अपनी सुडिली के साथ बालेंगे लेकिन इसका नाम क्या है? एक दिन सांगा ने कहा था अगले बरस इसका नाम करंच संस्कार करेंगे और इसका नाम भारत रखेंगे उन्होंने बीवी बच्चे, मीमा, मेकसान साथी सबको मार दी उन्होंने हासादार जिन्हों में घुम में रखेंगे में में आए में आए अगले ने करेंगे हासाे एक रखेंगी शेरो वाली का कुल साजी जर्वार की जिए यह मेरी तेरे नखली तो नहीं मारा है ना? मुखान जहाज पर कबजा कर लो ठीक है साथा खुनी सौदागरों के आने जाने का रास्ता समंदर है इन्हें आते जाते हमारा सामना करना होगा हमें इंड़स्तान की स्खून की सौगंद है मौहन हमें स्खून से आस्मान पर इंकिलाब लिख्देंगे क्रांती लिख्देंगे क्रांती लिख्देंगे क्रांती क्रांती वक्त की धारा के साथ साथ क्रांती का जहाज आगे बड़ता रहा इंगलिस्तान से आने और जाने वाले हर जहाज को हमारा सामना करना पड़ता जैसे जैसे वक्त गजरता रहा वैसे वैसे क्रांती का निशान आजादी की जंग का प्रितीक बनता गया दुनिया सांगा को क्रांती के नाम से जानने लगी सर्दार फिर वही हुआ सर्दार क्या हुआ जुम करते हुआ अंग्रेजों पर दूसरे क्रांती का हमला जुल्म करने वाले अंग्रेजों के सीनों पर वो क्रांटी की महर लगा गया बिल्कुल हमारे निशान जैसी सर्दार एक मुद्द से ऐसा हो रहा है कौन है वो जो जुल्म करने वाले अंग्रेजों के सीने पर हमारे निशान की महर छोड़ जाता है कानो सकता है वो जब जिन्दगी दोड़ती है मुहन तो रगों में बहता हुआ खून भी दोड़ता है क्राम्ती के नक्ष कदम पर चलने वाला दूसरा क्राम्ती जो भी हो जहां भी हो हमारा अपना है करीम खाँ वो करीम खाँ है जो महरानी जांसी के शहीद होने के बाद अंग्रेदों से गिन गिन के बदले लेता रहा लेकन अफसास वो यहां इस रियासत में आकर पकड़ा गया और खबर मिली है कि कल भरे दर्बार में सब के सामने उसे तोप से उड़ा दिया जाएगा लेक लेकिन सरदार हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि उनके पास अंग्रेदी तोपे भी हैं अगर उनके पास अंग्रेदी तोपे हैं तो हमारे पास हिंदुस्तानी सीने हैं क्रांती श्याइद कि सुरी ले बेटी बापू पंडित की बेटी से पूछ लो कि कल की सारी तयारी हो चुकी है महारानी जासी की हारी वे फाज के भागे हुए सिपाही करेम खात मौत से पहले कुछ कहना है जिस जमीन में दफन होना है उस जमीन की गसम जब तक हिंदुस्तान पे अंड्रेजो का जुल्म होता रहेगा तब तक करीम खान जैसे बागी पैदा होते रहेंगे साइनापती जी हुकम इसे हम भी इसे वक्तों सवुड़ा दिया जाए महाराज शुशेर सिंग्जी के महाराज की जै अंग्रेजों के जूते चाटने वाले महाराज की जै कहने से पहले काश आ पानी में डूब गया होता है हाट क्षमा कीजेगा महाराज आज आने में तरह देर हो गई आज पुजारी जी खुद नहीं आए इधर पुजारी जी को बुखार ने जकड़ा उन्होंने मुझे पकड़ा और कहा कि जल्दी जाओ क्योंके महाराज देवी मा के चर्णों को चुवे बगार कोई कारिये शुरू नहीं करते और आज का कारिये तो बड़ा गर्मा गरम है महाराज सब देवी मा की कृपा है ओंत्री नेत्राम हस्ति सुयुक्ता सर्वलंकार भूशताम विजनत्वा माम बंदर दुर्गा दुर्गते नाशने ए देवी मा पापियों का नाश करने वाली आज तो देवी मा की दृष्ट तो शोबकार ये शुरू करने से पहले मा का भजन किर्टन हो जाए मा और भी प्रसन हो जाएगी और फिर पाखंडियों को पदा चल जाएगा कि हमारी भावनाए क्या है आग्या है हाग्या है अब के बरस तुझे धरती की रानी घर देंगे अब के बरस तुझे धरती की रानी घर देंगे अब के बरस तेरी प्यासों में पानी भर देंगे अब के बरस तेरी चुनर को धानी कर देंगे अब के बरस ये दुनिया तो खानी है बहता सा पानी है तेरे हवाले ये जिदगानी ये जिदगानी कर देंगे अब के बरस तुझे धरती की रानी कर देंगे अब के बरस ये वराची ये मूर्ती किसकी है बरती की रानी ये मूर्ती देवी की नहीं भारत माता की है दुनिया की सारी दौलते से इज्जत हम को प्यारी मुठी में किसमत है अपनी हमको मेहनत प्यारी मुठी की कीमत का जग में कोई रतन नहीं है दिल लगते जीवन से बत्तर कोई कफ़न नहीं है देश का हर दीवान आय अपने प्राण चीर कर बोला बलिदानों के फून से अपना रंगलो बसंती चोला आयक के हमने जानी है सबने मन में खानी है हमला बरों की खत्म कहानी खत्म कहानी कर देंगे अपके बरस तुझे धर की किरानी कर देंगे अपके बरस सुख सपनों के साथ हजारों दुख भी तूने झेले हसी खुशी से भीगे भागन अब तक कभी ना खेले चारों और हमारे विखरे वारूदी अफसाने जलती जाती शम्मा जलते जाते हैं परवाने फिर भी हम जिन्दा हैं अपने वलिदानों के भल पर हर शहीद फरमान दे गया सीमा पर जल जल कर यारों तूट भले ही जाना लेकिन कभी न धुटना कदम कदम पर मौत भिलेगी फिर भी तुम न रुक न बहुत सहलिया अब न सहेंगे सीमे भरक उठे हैं नसनस में बिजली जागी हैं बाजल भरक उठे हैं सिंगा सन की खैर करो जुल्मों के ठेके गारो देश के बेटे जाग उठे तुम अपनी मौत नहारो अंजारों का जशन बनेगा हर शौला जागेगा बलिदालों की इस धरती से हर दुश्मन भागेगा हमने कसम निभानी है तेनी हर कुर्भानी है अपने सरों की अंतिम निशानी धर देंगे अपके बरस अपके बरस पहले करीब खा को तोप से उड़ा जाए दूसरी तोप चलाओ इन लोगों हमारा बरू ददल दिया है मेरा नाम भारत है और खिकाना केशनगडी कभी भी आजाना समीनो या समंदर आलमोस पचिसा से करांती और जगा अपने निशान की मोर लगाता जा रहा है लीवोटी जरेश्ट आइमीन थामस वो किरिफतार होगा कैसे हाँ हमने फैसला कर लिया है कि हम अपना पुराना सेना पती बदल देंगे हो आपकी सेना का नया पती कौन होगा राजा साहिब महराज के बेटे युवराज इरश्ट नहीं हमारा नया सेना पती हमारी बहन का एक लौता बेटा शक्ति होगा हमें पूरा विश्वास है कि हमारे नए सेना पती का सबसे पहले कारणाम आप गद्दार क्राउंते के गरिफतारी होगा महराज की आगय का पालन करना सेना पती का कर्तव्य है हत्यार चलाने वाले को परके बगए उसे सेना पती बनाना रियासत के कानून के खिलाफ है महराज एक तरफ सेना पती बनने वाला अमीदवार दूसरी तरफ। दूसरी तरफ उसकी माँ और बीच में घूमती हुक्णी फिर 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 शक्ति सिंग जी सेना पती बनने वाला उमीदवार अपनी आँखो पर पक्ति बान कर घोमते ही मशली की आँख को अपने तीर का निशाना बनाएगा और याद रहे अगर निशाना जरा भी चुका तो तीर मशली के पीछे खड़ी मा के सीने में जा आपकी शर्त में सौधा है युवराद जी और मैं सेना पती बनने के लिए आपकी शर्त के तराजू में अपनी मा को नहीं बिठाने वाला हमारा बेटा घुमती हुए मशली की आँख को अपने तीर का निशाना बनाएगा मा आप मशली के लिए हुक्म दीजे हमार बेटा आपका निशाना तो चूप गया मेरा पहला तीर मा के चरुनों में प्रणाम है मेरा अब बारी मचली की आँख किये अगर शक्ती को राजा बनाना होता तो अपनी बहन के विद्वा होते ही चालाकी से उसकी रियासत को हम अपनी रियासत में शामिल नहीं कर लेते शक्ती के सेनापती बनने से मा बेटे दोनु का मुँ हमेशा के लिए बंदे लेकिन हमारा क्या होगा है हमारा क्या होगा अरे युवराज जी शंबू जैसे मामा जी के होते में आपको किस बात की चिंता है शक्ती तल्वार चलाएगा और आप राज करेंगे वो भी सिर्फ अपनी रियासत पर नहीं बलके पुडोस वाली रियासत शिवपूर पर भी वो कैसे रियासत शिवपूर के महराज गंगादर जी ने अपनी बेटी राजकुमारी मिनाक्षी का हाथ आपके हाथ में देने की ख्वाहिश सहब की राजकुमारी मिनाक्षी से अप बाइभ समझ माई राजकुमार जी जाहिए स्वागत की सयारी कीजिए कल यहां पाउंच गई राजकुमारी मिनाक्षी से जिए ए इसथा है आ जप़े दर्मियान गदे गदे आप ठीकतो है शटाप दर्मियान सिंग यह घोड़े हैं या गदे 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 जब गदे जब गदेश्य जी, जी, राजकुमा जी, राजकुमा जी, ये पईया टूरिया, ओ शट अप, एसी पाईयों, हमारे आराम के लिए टेंट लगाओ, और कहीं से पईया बनने वाले को लेकर आओ, हम रामगड अपनी सवारी पर ही जाएंगे, और आप, जी, और आप अपना काला मूध होकर आ आपने बाप उसे कह दे, कि पर दे मंतर, और करवा दे मेरा ब्या, किसे, भारत से, बेशरम कहीं की, नाम लेती है, ले, मैं कुई उसकी होने वाली जोरू हूँ क्या, जो उसका नाम लेने से शर्मा हूँ, हाँ, शरम तो मुझे ही आनी चाहिए, जो कि शरम के मारे आज तक उससे कुछ भी नहीं कह सकी, तो मैं कह दू, भारत, सुरीली के मन को, तुम्हारी प्यार की अगनी ने खे रखा है, तो हम बुझा देते हैं, अगनी, कौन हो तू, नाम दर्म्यान सिंग, काम आख बुझा ना, यह, जैराम जी की, जैराम जी की, हुआ हुआ हाँ! झाओ, तुम्हुप एक रखना किया! भी कुम्! बिपआप लो... कुफूड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ हmitt!!! भुफड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ अइध! भुफड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ कुफड़ड़ड़ड़ड़ हाहा Police! ऑाह!!! हाहा! आप मेरे सिपाइ तुमें सिंदाने क्यों रगे! प्रांदीर! गिंतीर! राद कुमरी जी! राद कुमरी जी देखें डाकू ने अमारी क्या हालत बरा दी अमरी सारे अद्मियों को माग डाला हम उनी गोली से उडा देंगे! तहा है वो! गोली चलाने के लिए ताकत है आपके हाथ में लेके गोली! इससे पहले कि ये मर जाए, पूछो इससे, पूछो इससे कि असली डाकू कौन है? कर इससमान जाए, पूरीज बाए, इससा कि अप। इससा कि अप। एसस प्राइफ, बच aurा, ये खिष, जास्वारत है. हमारी रास्ते से हट जा। सुरीली रास्ते से हटती नहीं, रास्ते से हटाती है। भारत भाया, राजकुमारी के नम मिलने पर शाही फोजों ने बस्तियों में आग लगानी शुरू कर दी। राजकुमारी राजमहल पहुंचे गी। लेकन वो राजकुमारी सुरीली होगी। सुरीली तुम तयार हो जाओ। मैं। चिंता की कोई बात नहीं। राजमहल में तुम्हें कोई पहचानता है। और नहीं मिनाक्षी देवी को कोई जानता है। यह ताजा ताजा इंगलिस्तान से आई है। मगर मेरा मतलब है शहजादी साहिबा के तौर तरीके। तौर तरीके। बत्तमीजी से बात करो। इंसान को इंसान मत समझो। तो अपने आप मिनाक्षी देवी बन जाओगी। यह राज यह लकड़ी के घोड़ों पर। लकड़ी का घोड़ा नहीं वाइसिकल। लंदन से हमारे लिए खास दूफा भिजा गया है। तरबान कौन आया है। आया। आयी को आया किस गदे के बच्चे ने कहा। कौन हो तुम। राजकुमारी मिनाक्षी देवी को न पहचानने वाला शायद गदे का बाप है। राजकुमारी जी आपका गुस्सा बजा है। हमारा गुस्सा कोई चोरा है का गंटागर नहीं। जो बजा है समझे। यह तो बड़ी बत्तमीज हैं भाई जी। देवी शादी के बाद इनकी रियासत अपनी है। उसके बाद इसे तुमीज हम सिखा देंगे। तब तक यह चूते भी मारे ना उसे परदाश्ट करते रहो। अरे चाहनो, जहान स्वाकत करो। जहान जहान स्वारा जादी के बादी कि बत्तमीज है। जो बादी के बत्तमीज है। जहाँ! विलाद शामी मिलाद नहां को शराब आधी गुलाब आधा मिलेगा रोजे खशे तुम्हे भी अजाब आधा सवाब आधा मारा थंका बजले गई चाल मित्वा दिख देखो रे खमरा कमाल मित्वा मारा थंका बजले गई चाल मित्वा मारा थंका बजले गई चाल मित्वा दिख देखो रे खमरा कमाल मारा थंका बजले खमरा कमाल मित्वा किया अस्तुम मित्वा कर षंका देखो जिख ठीच जिख ऴteilले इसे छोक्ता है में चरी रेचिरी, देखु में तूरी, अपने बाबन की हूँ में अखिली. फुरी आशियाना बनाले मुझे घर में. मुडी नामुडी. मुडी न मुडी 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 मुड किक जएओंस लुड़ापन कार समयार also Bruce लुड़ाँ वार कर ड्रफ perseverance किक भूप場 किक है किक जए Absol 20 इड़ कार ड्री nadal मार proberba लोग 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 लो कोई आए भी ला, आज से अपना लाचन शुरू हो गया तहले लेला मरगी फिर मजिन मरगा पेले लेला मरगी फिर मजिन मरगा फिर दोलों फ़िल्दा कि आजाएगा, कि आजाएगा, कि आजाएगा, कि आजाएगा निला अंबर मेच कर दोंगी लाल मितवा देखा देखो रिखमरा समाल मितवा देखा देखो रिखमरा समाल मितवा मारा खुंपा, मारा खुंपा बदल गई जान मित्वा, देखा देखोरे हमरा समान मित्वा, देखा देखोरे हमरा समान मित्वा आगे बढ़कर अंगरे सहब के कदम चुओ अंगरे सहब के आगे जुको, नहीं तो हमेशा की तरह मार खाओगी मैं हमेशा की तरह मार खाकर बेहोश हो जाओगी, लेकिन मरूगी नहीं अंग्रेजी बंदूग के लिए हिंदुस्तानी तलवारी काफी है सर्दार, सर्दार, इन गोरों के दिल का रंग जो काला है ना, हमने इनके मुझ पर लगा दिया ले जाओ इस तरह इंदे को, और फैंक तो राजमहिल के दर्वाजे पर ताके ये अपने बाप धादा को बता सके कि आएंद अगर किसी हिंदुस्तानी पर दुख तो फिर ये तलवार मेरी जान बचाने वाले, तुझे अगर कुछ हो जाता तो तुम्हारी माँ जो भी है, जहां भी है, क्या जवाब देती मैं उसे? और अगर आज तुम्हें कुछ हो जाता तो तुम्हारा बेटा जो भी है, जहां भी है, क्या जवाब देता मैं उसे? बेटे सर्दार, अब चलो अच्छा, तो चलू सुझाय बेटे तुन्हे अपने नाम नहीं बता ला रे काम करनती है करन्ती ये ही है और यिये है वो घ्रांछ मवरत रदा जो क्रांती के बारे में सब कुछ जाद दिया है का हा रहता है क्रांती का і। तका थिकाना आज़् से असका ठिकाना इस मा का दिल है, आत्मा है, हम तुम्हारी आत्मा जहन जोड सकते हैं, तोड तो नहीं सकते हैं, पुर्या, बोलो बेटे, उठाओ हाथ, मारो तुम भी हंटर, ये मा है, देवी मा, पाप से पलने वाली महलो की राज कुमारी नहीं, हम राज कुमारी मेनाख्षी देवी हैं, बोदं, मेनाख्षी देवी कोई जानवर नहीं, जो ये टुग्डे खाए, ले जाओ और फिक दो अपने सरदार के सांदे, जो लोग अनाज का अनातर करें, वो इसलायक नहीं होते क कि उन्हें जानुरों का बच्चा हुआ खाना भी दिया जाए हम पुछते हैं आकर तुम चाहते क्या हो हीरे जवाराथ ये लो ये लो ये लो से इंगलिस्तान चला जाएगा बिल्कुल उसी तरह जिस तरह एक दिन एक जहाज हमारे देश से हमारा कोई नूर हीरा ले गया था तुम लोग तैयारी करो मान लो कि तुम हमेशा की तरह आज भी काम्याब हो जाओ तो क्या होगा कहा जाएगा वो सामान कौन ले जाएगा वो हीरे जवाराथ एक चोड एक डाकू लुटे रहा हम पुछते हैं वो लुट का माल जाता कहा है जिसके लिए तुम लोगों का खून करते हो ये ग्रांती ये इनकलाब सिर्फ एक जुटा नकाब है तुम्हारे और तुम्हारे साथियों के चेहरों पर कमजोर आत्मा आंखें भी कमजोर कर देती हैं अगर नकाब के पीछे असलियत देखना चाहती हो ना तो मेरे साथ ऊपर चलो कि हमारा शोमू मलमल बनाया करता था ठाके की मलमल जिसका पूरा का पूरा थान एक चोटी से अंगूठी से निकल जाया करता था लेकिन अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने इसके साथ ये जलुकिया आज कुमारी, यह हाथ शिर्फ शोमू के नहीं कटे हैं, बलके हिंदुस्तान की कला के कटे हैं, यह किसान, यह किसान अपनी थोड़ी सी जमीन पर खेती बाड़ी किया करता था, बाड़ाई, फसल तबाह हो गई, लगान नहीं चुका सकाई है, लगान की माफी के लिए यह प वही हुआ जो अंग्रेज करते हैं, किसान की आँखों में लोहे की गरम सलाखें डाल दी गई, और इसे अंधा कर दिया गया, यह वरत, अपने परिवार की परंपरा के अनुसार, अपने पती की चिता के साथ जल के सती होना चाहती थी, फिर, कि अंग्रेजों ने इसे, अं उस रात, उस रात, ना जाने कितने अंग्रेज सिपाहीं ने इस वरत की इस्द को लूटा, और जागत हो गया इतना जुल्म हुआ इस इस देश में, इस देश के लोगों पर, और हमें कुछ भी नहीं मालूम तरस आता है आप लोगों पर, आप लोगों की आत्मा की ओड़नी, भावनाओं की चुनर, बिल्कुल दागदार हो चुकी है अच्छा तो राजकुमारी मिनाक्षी देवी, या कूचले डाका डाल लें, क्योंके हर दागदार चुनर को धानी करने के लिए, तन, मन, धन, सभी की जुरूरत होती है हम कौन हो तुम? क्या लगता हूँ? जो हो? फिर पूछा क्यों? जानते हो हमारा रास्ता रोकने की क्या सजा है? शायद आप नहीं जानते के हमारे रास्ते पर कदम रखने की क्या कीमत है यह रास्ता तुम्हारे बाप का है? यह नहीं, यह रास्ता आपके बाप का है और आपके बाप ने, आपके बाप ने मुझे बेटा बना के कहा था कि बेटे, अपने मां की रक्षा करना तो हमें की मा के बेटे हुए ना, रास्ते से हटाने वाले हमारे एक इशारे पर हमारे सिभाई तुम्हारा सर कलम कर सकते हैं सबसे बड़ी कलम तो उपर वाले के हाथ में है सेनापती देखें वो हमारी इस मुलाकात का, क्या फैसला लिखता है सेनपती खुद अपनी तलवार से तकदीर लिखता है तलवारों से लिखी हुई तकदीर को बदलना हमारा हर रोज का काम है सेनपती और ये भी सुन लो कि इन गाड़ियों में जो हमारे देश की अनमोल चीज़े हैं न हम इने इंगलिस्तान नहीं जाने देंगे देंगए तक दो मारे नहीं जाने तक अ एमोल आबवारों में करेंगी तक अज़े हैं तेलों! हुआ है कर दो कर दो जन्मा कर दो कर दो कर दो नठका है ाँ हुआ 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 है हुआ है जाए हुआ हुआ जाए सेना पती की सेना भाग गई सेना पती जब जनम देने वाली मा पासना हो न तब ये धर्ती मा ये धर्ती मा आंसू तो आंसू कून का बाहना भी बंद कर देती है हर हां अगर इस मत्ती से फाइदा पहुंचे ना तो इसका कर्श चुका देना तन भी बदला मन भी बदला बदल गई है काया काली रात से जीवन को अब मिल गई वो चली छाया ये दिल्वालों की बस्ती है ये बस्ते बस्ते बस्ती है गम को खुशी में डाल दे जो भारत की ऐसी हस्ती है जिसने रचा संसा है ये आम रचा उसकी गाते है कुई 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 ओई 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 शमाशा ओई शमाशा लेजा प्यार जरासा ओई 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 मासम में ली अंगडाई है पुद्रत में बादी पालल है आए मैं तिसकी मात करू दिल मेरा ही तो खायन है रिष्टों की में दिलिया रिष्टों की में दिलिया दुलहन सा मुझे सजाओ दुलहन सा मुझे सजाओरी प्रीम की भाशा, लेजा प्यार जगाशा प्रीम शमाशा, लेजा प्यार जगाशा के लेजा आंग, प्यार जेजा दित के लेजा है, दोयग की भाशा बता है कर दो कर दो कर दो दिल चंदा काले आयेंगे सुरज से आख मिलाएंगे आ जाएंगे जब अपनी तर्टारों को तोड़ के लाएंगे दिल चंदा ताले आयेंगे मंजिल है अपनी राहों में आकाश हमारी बाहों में देख तमाशा कुई कुई हुआ हाल उठकर गिरना, गिरकर उठना जीवन की रिल पुरानी है उठकर गिरना, गिरकर उठना जीवन की रिल पुरानी है तगवालों के चत्रानी ही हम में भी मन में आनी है पर्वत तो इपनादी में पर्वत तो बनादेंगे, सागत तो बून बनादेंगे जादी आशा जादी आशा ले जा प्यार जरासा ले जा प्यार जरासा ले जा प्यार जरासा ले जा प्यार जरासा ले जा जरासा कि क्या ख़र लाए हो मुहन कल एक जहाज पंजाब के क्रामतिकारी कैदियों को लेकर यहां से होता हुआ काले पानी जा रहा है समंदर के नीले पानी को हम अपने खून से लाल कर देंगे मगर किसी को काले पानी नहीं जाने देंगे क्ल हमारा जहाज उन फिरंगियों के जहाज के सामने होगा कौन क्रांटी हाँ क्रांटी क्या चाहते हो जंग अजादी के उन बहादर सिपाहियों की रहाई को जिने तुम करके काला पानी ले जाना चाहते हो Hat अगु तुम कभी काला पानी ले जाएंगा तूसानों का मुझ तोड़ने वाल numéro इकांटी को कैद करके बसällen करना है हुँआ है तुम जयसे बुस दिलों का काम नहीं है प्रांती की मांग आजादी है आजाद कर दो हमारे देश्वासियों को सुना ओके तुमको तुमारा आजमी मिलेगा पहदी लोग छोड़ो जो मुले सो निहाल साथियाल एक एक जा सकता है तुमारी और हमारी तुपों के बीच तुमारा हिंदुस्तानी भाईरे हमारी फिकर मत करा प्रादी लोग अगदाना चिलाद अत्मा बढ़ा दो हिंदुश्मनों को मुला ड्रा प्रादी फिरॉपों को मुला युर्ण कर दूर अपार्य कर दूर तो पस्ट घर्फसित कर दो अपार्य कर दो कर दूर तो कर दो वसी यहाँ यहाँ मुहर, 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 हाँ सर्दार, और तो और बच्चों के साथ इसको भी कश्टी में बढ़ा कर रहा कर दूँ सर्दार इसे क्यों? इसकी छाती पर क्रांथी की महर लगेगी, जिसी यह जाकर सारी दुनिया को दिखाएगा सर्दार, इस इस वट क्रांथी इस दन तो आमेन, उसने हमारे नाक में दम कर रखा है सेनवती शक्ती जल्द ही उसे गिश्टार कर लेगा नो, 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 घ्रांथी तब तक नहीं पगणा जा सकता जब तक यहां का किसान, यहां का मजदूर, यहां का आम लोग उससे नफरत ना करने लगे अगर नहीं समझे तो, आप तो अच्छी तरह से जानते हैं, सर तॉमिस, के शंबू का दिमाग दो धारी तलवार है नाई, छोड़ दो मुझे छोड़ दो, नाई, नाई, नाई इसे भी हो सकता है, ऐसा बही हो सकता ऐसा हो सकता है, सरना है, हम जिसे आज तक दूसरा करांटी समझते रहे हैं, वो एक ममूली लोटे रा, निकला, लुटे रहा है हाँ उसने गरीब किसानों के घर लूटे उनके खे जला डाले उस भैशी तर इंदे ने मासूम लड़कियों की इदत लूटी है मेरे होसलों के इमान का चहरा इतना भयानक निकला इतना दुष्ट निकला ऐसा लगता है जैसे मेरे अपने जिस्म ने मेरे जिस्म ने मेरी आत्मा से विश्वास खात किया मेरी परेणा ने मुझे से विश्वास खात किया किकल मां की सावगन ग्रांती की पावन मशाल को छूने वाले गंदे और खिनोने हाथों को मैं मैं खत्म करूंगा कौन हूँ तुम मसाफिर है मसाफिर अरे भाई सराया है तबिला तो नहीं है कि अब बताओ क्या चाहिए तुमें अब बताओ क्या चाहिए रहने के लिए जगा और सामान का खरीदार काम समक में एया लरे का बबबबबब भाई क्रांती को आज के क्रांती को करना करना होगा मगर अकेले में तो उसे कह दो कि कल पुराने मंदिर के पिछवाड़े में आ जाए मेरा पहला वार प्रणाम है उस क्रांती को उस क्रांती को जो अब मर चुका है मर चुका है वो क्रांती जो कभी तोफानों को तोफानों को अपनी मुठियों में कायक करके रखा करता था मर चुका है वो ठीक कहते हो मर चुका है वो मर चुका है वो क्रांती जिसके जिंदगी के लिए समंदर की लहरों में दौाएं भर भर के भेजा करता था मैं जिसने हमारी उमीदों को जिंदा किया वो पत्पख्त खुद ही मर गया जिसकी जिसकी पूजा जिसकी पूजा मैं भगवान से पहले किया करता था जो कभी धर्ति मां क्यों अच्छा किया करता था अगर तुम्हार लिए धर्ति आज भी पावन है पवित्र है तो फिर धर्ति पर जुम किसलिए हर जुम की सजा मिलेगी मिलेगी तुम्हे बेगुना किसानों पर जुम तोले हैं तुम्हे उसकी सजा मिलेगी यूट तुम्हे मासूम लड़कियों को अपनी वास्णा का शिकार बनाया तुम्हे उसकी सजा मिलेगी हालाँ! झाल झाल कि रहुआ है. ठाल्स तालrah डाल्स और यजाँ सनो यजाँ रहाँ झाल रह वपो So इस मुलाकात के हमें एक अर्से से इंपजार था ले जाओ इन्हें ये करांटी है ये नहीं मगर हमारे लिए ये करांटी से भी पड़ा मुझरिम है ही हमारा पराना मुझरम सांगा माराज यह वही सांगा है जिसने आपके भाई साहब महराज लक्ष्षण सिंग का कतल किया ये वही सांगां है जिसने हमारा हाथ कटा मोगा नहीं मिला रोन गर्दन काट देटा कातव नौर तो हमारी ने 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 तेखा देखा देखा शम्बू के बाए हाथ का कुबाल है अब तो ये लोहे का है स्वारा क्रांदी से क्या तालुक है वही जो एक सिपाही का इन्खिलाब से होता है तो तुम गद्दार हो हाँ मैं गद्दार हूँ तो तुम अपने चुर्म मांते हो मांता हूँ मैं मुझरिम हूँ लेकिन आपका मुझरिम है मुझरिम हूँ मैं अपनी मातर भूमी का इस देश की सरजमीन का मुझरिम हूँ जिसका जर्रा जर्रा मेरे जमीर को लल कारता है कहता है जितकार है तुम पर सांगाद जितकार है तुम अब तक विदेशी भेडियों को इस देश से बाहर नहीं निकाल सके अब तक अपने महराज की मौत का बदला नहीं ले सके उन बच्चों की मौत का बदला नहीं ले सके जिन्होंने अपनी माओं की कोख में ही दन तोड़ दिया था कौल सब पच्छे कौल सबाओ किसकी बाप कर रहे हो तुम अवत की बेगमात से लेकर गरीब किसानों की बहु बेटिया पर्दों में रहने वाले शरीफजादियों की बात करता हूं जिनको फिरंगी दरिंदे खेच कर बाजारों के चौराहों पर लाए उनको बे आबरू किया और अपनी हविस का शिकार बनाया इन लोगों ने हमारे मंदिरों की बलीली हमारी मस्जदों को शहीद किया और ये घोर पाप सिर्फ हमारी कौम हमारी सब्यता को कुचलने के लिए इस देश पर हुकूमत करने के लिए ये ये काना आदमी सफेच हुआ बोलता है और ये सफेच लोग काले कारणामे करते हैं मर्द तो मर्द अंग्रेज औरतों ने हमारी बहु बेट्रियों की मुर्दा लाशों पर जेवर तो क्या मंगल सूत तक नहीं छोले हमारी कमसिन बच्चियों के कानों से इन लोगोंने बाल या नोची है जिन हाथों से चूनिया नहीं निकाल सके उनकी कलाईया कटवाई दी हैं इनोंने सांगा उनकी तो सिर्फ कलाईया कटी थी लेकिन आज हम तुम्हारी गरतन काड़ देंगे एक करामती मरेगा शम्हू तो हजार करामती परदा होंगे तबहे तबहे और कुछ कहना है उनके इनके हेस्टिंग से हमारे मुलक का इंकिलाब उसके जुर्म का गिन गिन के बदला लेगा हेस्टिंग नहीं लॉर्ड हेस्टिंग कहो लॉर्ड होगा वो तुम्हारे लिए इंसानियत की अदालत में वह हमेशा मकार ठेहरा जाएगा यह हमारे सामरे शरीफों की इससत उचार रहा है सिपाई हो इसे इसे अभी इसी वक्त मा डालो नए सर्थामस नए ऐसे भ्यानक मुझरम को इतनी असानी से नहीं बलके तरपा तरपा कर मारा जाएगा ताके आएंदा कोई गद्दार नबन चके कोई करन्ती नबन चके ले जाएशे सुनाओ अगर तुम दोनों एक हो तो आप इसमें लड़े क्यूं? लड़ाई कराने वाला खुद लड़ाई की वजब पूछे तो उसका क्या जवाब होगा? सिर्फ इतना के याद रखें कि जुल्म और छूट की डाली पर एक बार फल लगता है दो बारा नहीं हमें एक की तलाश थी और दो मिल गए एक इने नाक में दम कर रखा था दो तो जान ले लेंगे क्या का? जान तुम हमें अपने साथियों का पता बता दो हम तुमें माला माल कर देंगे तो देखो तो देखो इसकी चमक तुम सुर्फ अपने साथियों का पता बता दो ये सब तुम्हारा हो जाएगा भगवान बेचकर इनसान खरिदना चाहते हो बोलो सौधा मन्जूर है यू लटके लटके ठख जाओगे तो तुम दोनों में से एक छुक जाएगा किस तरह है? जिसे नीन आएगी वो कुद तो मरेगा ही साथ में दूसरे को बिले मरेगा एक को नीन आगई और वो सो गया आप तोनों मर जाएगे मुन्ना आपने पुखारा माफ करना दूपा दी चला था तुम्हे वर्सुन के बाद न जाने बीटे की याद कैसे आगई? लगा जशी मेरे साथ साथ है वो और मैं आइस्ता आइस्ता उसे सुला रहा हूं इसी में नीन आगई करो आपका बेटा प्रांती के पत पर और वो नोजान जिसके रादों में प्रांती है वो मेरा बेटा है और मैं तुम हाँ चोटे सरदार हो सरदार जरोगा बात करने के चुर्म के इने सदा दी जाए वरो हंटर हमें हमला आज इराद करना पड़ेगा हमारा सरदार अंदर ही बंद है सरदार अगर तुम्हारा सरदार अंदर है तो हमारा सरदार भी इसी खायद खाने में है लेकिन दुश्मन इतना ताकतवर और होश्यार है कि उन्हें छुडाना तो यह पर सब कैसे होगा उन्हें छुड़ाने के लिए दुश्मनों को शायद चने खिलाने पड़े हैं चने चनों से क्या होगा वो चना जिन में नशा मिला होगा इन सालों के होश उड़ा देगा को लो तुम है हुजूर चने वाला है और तुम चने वाली वारी मेरी चने वाली नाम है सुरीली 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 वारी मेरी चने वाली हम गाते हैं हम बजाते हैं लोगों को चना खिलाते हैं क्योंकि हमारा चना सिर्फ चना ही नहीं हमारा चना दिल है दिलदा है यारों का यार है हाजेर हाजिर मेरी सरका है चने वाली तुम्हारा चना तो दारोगा के दिल में अंग्रेजी गोली की तरह घुज गया हुजूर अगर हुकम हो तो ये चना पेश करने से पहले इस चने के बाकी गुण पेश करो इजाज़त है तुम्हारा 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 चना जोर गरम बाबु मैं लाई मज़ेदार चना जोर गरम मेरा चना पना है आला जिसमें डाला गरम मसाला इसको खाएगा दिल वाला चना जोर गरम मेरा चना खा गया गोरा मेरा चना खा गया गोरा खाके बन गया तगला गोरा मैंने पकड़के उसे मरोडा मारके ठंगडी उसको थोड़ा चना जोर गरम मेरे चन की आख शराबी शराबी चन की आख शराबी इसके देखावाल गुलाबी गुलाबी देखावाल गुलाबी इसका कोई नहीं जवाबी जैसे कोई पुड़ी पंजाबी नाचे छलन छलन वो थे चड़के ठेनो पुखारा सुनले मेरे बनन चना जोर गरम चना जोर गरम बाप मेरा चना खा गए गोरे गोरे मेरा चना खा गए गोरे ओ गोरे जो गिंजी में हो खोड़े और फिर भी मारे हमको खोड़े चना खोड़े चना खोड़े चना जोर गरम बाबू मैं लाया मचेदार चना जोर गरम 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 हाँ हाँ मेरा चना है अपने मर्जी का मर्जी का भई मर्जी का मेरा चना है अपने मर्जी का मर्जी का भई मर्जी का ये दुश्मन है खुद गर्जी का सरकफन पाधि के निकला है दीवाना है ये पगला है मेरा चना है अपने मर्जी का मर्जी का भई मर्जी का अपनों से नाता जोड़ेगा, रहरों के सर को पोड़ेगा अपना ये वचन निभाएगा, माती का कर्ज चुपाएगा जना है अपनी मर्जी का, मर्जी का भई मर्जी मित जाने को मित जाएगा, आजाद बतल कर जाएगा ने तो चोरी है ने तटापा है बस ये दो ये धमा के में आवाज भी है इक साज भी है इक साज भी है अपनी धर्ती अपना है गगन ये मेरा है मेरा है वतन इस पर जोग उठाएगा जिहना अपना आप जाएगा मेरा चना है अपनी मर्जी का मर्जी का वै मर्जी का ये तुश्मन है खुदगर्जी का मेरा चना है अपनी मर्जी का मर्जी का वै मर्जी का ये तुश्मन है खुदगर्जी का हुब पर्फीदा, हुब पर्फीदा हुच खुराँ झाला उन्हें लिर्षिक करता है इजनने! पाराए! है रोओ, इजनने है इजनने! कि हुआ अजय मुआ है तो अपारा जो अजय में फटार कि दो जो जब है तो जब कि दो अजय टो जो है खुआ कि अजख है। झार है झार है खार ppt एप्र राच कुमर इची आप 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 से जनती? सिबायो चला मेर दात! बाबा, राच कुमार जी आप के लिए एक बुरी खबर है, क्या, आपके पिता जी महराज गंगाधर जी ने बेवकूफी की और अंग्रेजों के खिलाब बगावत कर दी, फिर, बस आपके रियासत के वजीर को राजा बना दिया गया, और अफसोस से कहना पड़ता है, आपके पिता जी को मार दिया गया, कौन कहता है कि मेरा बाप मर गया है, मैं बुछती हूँ कौन कहता है कि मेरा बाप मर गया है, मेरा बाप, मेरा बाप, अमर है, मेरा बाप, अमर है, मेरा बाप, अमर है, थी तो शेन साल्व मेरे संब्ली राज कुमारी इससे रोया नहीं करती ठीक कहा आपने, राजकुमारिया इस तरह से रोया नहीं कर दी कुरान्ती, कुरान्ती, जुन्दा बाद, चिंता मत करो सरदार, हमें आपकी जान ज्यादा प्यारी है, अच्छा, आप लोग आराम कीजिए, हम चलते हैं, लेकिन ये टांगा यहां से ले जाना चाहिए, हाँ, मुख्या जी, तुष्यार रहिएगा, आज कुमारी, वो तो कब की मर चुकी, अब तो मैं सिर्फ मीनाक्षी हूँ, एक सरदार की सिपाही, एक इनसान की पत्नी, मतलब, लड़कियों को सुहागन बनाने के लिए लोग, उनकी मांग में सिंदूर भरते हैं, मगर मैंने तो, क्रांटी के पावन और पवित्रे निशान से, तुम्हारा खून लेकर अपनी मांग में बराया है, अगर यह काफी नहीं, तो मैं भगवान को साक्षी मान कर कहते हैं कि मेरी शादी तुमसे हो चुकी है, तुम नहीं जानती। मेरे साथ कदम कदम पर खत्र हैं, इसलिए, इस लिए तो तुम्हें अपने पती माना है, मेरे एक कदम पर जिंदगी है तो दूसरे कदम पर मौत है मौत चोटी हो या लंबी जिंदगी जिंदगी है मतलब लंबी लंबी उमर आख को छोड़ो प्यार की एक घड़ी है बड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी हो जिंदगी की ना तूटे लड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी प्यार कर ले घड़ी लड़ी लड़ी मैं दाला पे नहा के आदी हूँ मैं बार बार कहे चुका हूँ यह कोई नहीं आया सभायो मेरे पास गिनने तक अगर यह नहीं बताए कि वह कहा चुप हुए है इन सब को मारतों एक दो तीन चंबुसेंग तुम्हें मेरी जरूरत है ना मैं आ गया रुकिये महाराज चुसर टामस का हुक्म है कि जो जो पकड़े जाए उन्हें कैदी बनाकर जहाज तक पहुंचा दिया जाए चपू चलाने के लिए खुलामों की जरूरत है पानी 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 नहीं पहले सर्दार को पानी पिलाओ हमदार इसे पानी नहीं मिलेगा इसे पानी मिलेगा लो ले पानी पिले एई बुडिया बोलो बेटे लो बेटे पानी पियो लो बुडिया की सजा सरकार बुडिया को पानी पिलाने की सजा पुलामों को जहाज तक पहुंचाना बहुत जुरूरी है ठीजे बुडिया बुडिया धना बुडिये बुडियो जल्दी मेरा नगलामτη वतलब शेर से अनदेंड बुडर तुम्खुों ख्ला है मैए्चपू यू नहीं चलाओंगा यू काया सब्सक्राइए लाइन सिंग में बड़े-बड़े 30 मारखाँ सीदे कर दिये हैं यू मुछ खेत की मूली ना उस्टमीक किस खेत की मूली हो यह यह उस खेत की मूली है शेर सिंग जिस खेत की मिट्टी को तुम्हारे बाप दादा पूछते रहे तरिम खाँ हाँ से यू वाट बोलो बोलो तुम क्या बोले यही यही के यह भी चपू चलाएगा हाँ हाँ यह भी चपू चलाएगा मेरे कोस्त अरे मेरी गवर्मेंट मेम साथ के साथ साथ उसको खुछ रखना भी तुम्हारा ही परस है अज़ चोके ऊपर की सफाई के साथ साथ नीचे वालों को पानी पिलाना भी तुम्हारा ही काम है अखाँ हानी हानी मैंने मैंने कहा था ना कि मेरे साथ कदम कदम पे खत्रा है तुम्हें प्यास लगी है पानी पिलो हाँ हाँ हामजादी पानी गुलामों को पिला जाता है यारों को नहीं जरूपर तिल रबन दी जाएगी चल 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 पे भाई जन्द में पहली हार के बाद जब हम मुठी भर सिपाही रह गए थे अपनी महारानी के साथ महारानी छासी के साथ तो जानते हो उस वक्त उन्हें क्या सोचा क्या कहा अपनी लाशों से हम तारीक को आबाद रखे वो लडाई हो की अंग्रेज चिसे याद रखे वो लडाई होगी करिम खां वो लडाई होगी इस जमीन पर रहकर अब हम क्रांती का जंडा लहराएंगे जैसे वो लहराया करता था वो कौन सरदार वो जिसका नाम लेते ही करदन फक्र से उंची हो जाती है जिसकी याद आते ही अंखों में आसुआ जाते हैं क्या इन खलाप के सिपाहीं घुट-घुट का मर जाएंगे क्या हमारी बाकी सिंद की सिर्फ चपू चलाने के लिए बची है क्या हमारा खौब सिर्फ खौब रह गया है आखिर वो लॉलाई कब होगी भाई वो लॉलाई कब होगी कब होगी करीम हाँ हाँ अब तो परदाश्ट खुद कहती है भाई कि परदाश्ट के हिम्मत नहीं पहला मत करता हूँ अरंग्जादों पहलत की बात करते हो शेर सिर्फ तुम्हारी खाव धेर देगा अबे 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 इसके पुत्ते जोग से मार मार चुए मार मार चुए मार वो क्या सुना रहे था तुम्हार क्या कहा था धांसी की रानी नी हाँ भाई महरानी जासी ने कहा था अपनी लाशों से हम तारीक को आबाद रखे वो लडाई हो के अंग्रेज जिसे याद रखे सम्झे सम्झा हूँ हाँ मैं अंग्रेज की गुत्ते आज मैं तुझे जिन्दा नहीं छोडूनी गुत्ते अंग्रेज दूद्ते अंग्रेज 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 बोलने वालों के तुम जूते चाटते हो मैं कहती हो अगर तुम में थोड़ी सी भे गायरत है तो इन सब के पैठ चूकर इनसे माफी मांगो बैये इनसे माफी मांगो इन हिंदुस्तायों से येस यो पास्टर्ड तुम तुम सिरफ राजपुतों के नाम पर ही नहीं सारे हिंदुस्तान पर कलग हो कलग ये अंग्रेजी बारूट हिंदुस्तानी जिस्म को बहुत रास आता है पानी पानी फेरो आई किसी को पानी नहीं मिलेगा गोली चला नहीं है तो चला लो मैं इसे पानी पिलाऊंगी मुख्या जी उदू, फिलो पाई क्या? मर गया अरे कुटो, तुम्हारा साथी मर गया कराई, रो! शेल सेंग, इसकी मौत पे आसमान रोएगा रोएगा आसमान और बतला लेंगे हम आ, ब्लैक क्लाउड्स काले बादल, बाहर की निशानी है ये सिंग इस पार काले बादल काले बादल इस पार लाल पानी बरसाएंगे शेर सेंग? ये सर लाज को समंदर में फैंक दो को वेंट गॉल शेर सेंग? ये सर, तुम इडियट हो ये राइट सर तुम गधे हो तुम गधे हो सर, असली हीरे की पैचान वो आप जैसा जोरी जानता है इतनी खुबसूरत लड़की ऐसे कामों के लिए नहीं होती विरी भरी राइट सरु। अच्छ बीटिफल गर्ले मेंट वर बिग बिग कांसर। सेर्ड, शी इस मलमल अधाका, इंडियन मलमल। सेर्ड, तचन सी अच्छ अच्छ नोच शेयर सेंग, हम अंग्रेज अपने यूनिफोर्म में कोई परसनल काम नहीं करते हैं, इसे बाद में बेज़ते हैं आहां आहां और तुम्हारा क्यारेक्टर, तुम्हारा चरीतर क्या है? मा बहनों का साउधा करना? खनाम कारे! कमेरिया, मैं मुहमेर की इज़ती हुँ! इज़ती हुँ! नहीं, नहीं, अरे इस दूदिया जिस्म पर अंतुलों के निशान साब बहादर को अच्छे रहे हुँ! जैसेंग! जैसर! इसे उपर भेज़ दो! अरे वो उपर बुलाने वाले, उपर वाले से तो दर! ये अगर उपर ना आए, तो इसके सामने इसके आशिक के साथ साथ, इसके सातियों को भी तोप से उड़ा दो! सुना नहीं तुने? साब बुला रहा है, वरना सब को तोप से उड़ा देगा! चाड़दा मुझे! मैं खुद जान रहा हुँ! मिनाक्षी, तुम्हें अपनी मान में भरे हुआ स्खोन की सौगन, जो तुमने क्रांती की मशाल से लिया था! अगर क्रांती के सिपाही कमजोर पढ़ गए ना, तो क्रांती के माथे पर, क्रांती के माथे पर सदा के लिए कलंक लग जाएगा कलंक! अगर मैं ऊपर नहीं गी तो तूम्हें मार डालेंगे मेरा निश्वास करो मिनक्षी मेरी माच से मेरी माच से तुम्हारी मां का बुजा-भुजा सिंदूर लाल और काहा हो जाईगा ये लो व्यत फिरीव तूम्हें ही ने सब को मार डालेंगे तो क्या हुआ भाभे आने तो मौत को इस बार मौत से गले मिलकर हीद मनाएंगे हाँ कुसम है उस पाक परवर्दिगार की शेर सिंग इस सेर इन सब को उपर लाकर एक लाइन में खड़ा करके बारे बारे तोप से उड़ा दो ओके सेर सब को तोप सोड़ा दोगे तो चप्पू चप्पू तुम्हारा बात चराएगा शेर सिंग इस सेर इस ग्रादी को उपर लाकर बांदो और दूसरों का क्या होगा उसका हम बाद में फैसला करेंगे ओकी सेर सोल्जर्स कम अड़ा आप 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 कर दो आप करम कर द भंदे और मैं कर दो दो झाल ! हांखज। तुटुष! उल्टुमार! वांखज। वगर लुगरता है는? अपांज करनीजे चाहते हैं, पेंग। जो सरे कारान? तेर वहलों, तोब सेखो तो प्रप्रीज करना आई! विर्ष उनल्ड रखगा रदा आट इवा भी अवाज़ से वी प्रफ्रीज करना हैं! वहाग! क्षेसंग! येष च्सक्ड़गी! मेरा ये भरा हुआ ग्लास खतम होते ही, इन दोनों को तोप से उड़ा दो येस, ज़र तुम हुगम देगा, तुम तुम को भी उड़ा देगा तुम क्या उड़ाएगा, मिस्टर शेयर सेंग तुम जैसे नीच, कमीने, मतलबी हिंदुस्तानियों के वज़े से हम अंग्रेज हिंदुस्तान पर वाज करते हैं हम नीच, हम कमीना, हम कुट्टा, कुट्टा तुम अंग्रेज बढ़र पीता है कुट्टा मेरा ये ग्लास खतम होते ही, इन दोनों को तोप से उड़ा दिया जाएगा अनिस्टाइंड जैरे ये शर्म तू दूसरों से मार खाता है और अपनों को मारता है कुछ शेर से नहीं, तू कुट्टा है, कुट्टा भाई गौर्ड, यूरा डोग, यूरा डोग इस टोप की वज़ा से तू ने अपने बाब दाना की पगड़ी बेच डाली बेच शरम, कुट्टे हराम जादे शेर सिंग, तू शेर सिंग बनकर जी तो नहीं सका, लेकिन शेर सिंग बनकर मरेगा जरूर जिन्दगी की ना तूटे लड़ी, प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी जिन्दगी की ना तूटे लड़ी, प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी ओ लंबी लंबी उमरिया को छोड़ो लंबी लंबी उमरिया को छोड़ो प्यार की एक घड़ी है वड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी ओ जिन्दगी की ना तूटे लड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी प्यार कर ले लुड़ी जिन्दगी उमरिया लंबी जिन्दगी वड़ी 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 उन आखों का हसना भी क्या, जिन आखों में पानी ना हो, वो जवानी जवानी नहीं जिसकी कोई कहानी ना हो, आसू है खोशी की लड़ी प्यार कर ले, घड़ी दो घड़ी, जिन दगी की न तूटे लड़ी क्यार कर ले, घड़ी दो घड़ी मित्वा तेरे जिन आ लागे न तूटा में दूटे पैंड़ी आज से अपना वादा रहा हम मिलेंगे हर मोड पल आज से अपना वादा रहा हम मिलेंगे हर मोड पल दिल के दुनिया बचाएंगे हम गम की दुनिया का दर छोड़ कर जिने मरने की किस को बड़ी प्यार कर ले घड़ी तो घड़ी जिन्दगी मरने लड़ी प्यार कर ले घड़ी तो घड़ी कर ले उड़ी को कर दो कर दोड़ी कर दो आए कर दोड़ी लाख गहरा हो सागर तो क्या प्यार से कुछ भी गहरा नहीं लीवानी हर माज पर हो आसमानों का पहरा नहीं वो तूट जाएगी तूट जाएगी हर हत करी प्यार करने तो प्यार करने घड़ी जो घड़ी ओ जिन्दगी ना तुझे लड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी लागे नारी जी एरा तुरा दो इन दोनों को खबरदार प्यार एक चुओ किसीने चुँ तक भी की तो तुमारा साब चुँ चुँ करता दम तोर देगा शेर सेंग तुमने हमारा नमक खाया है ओ शट अब यू फरंगी सार नमक तुमने हमारे देश का खाया है जिस धाली में खाता है उसी में छेट करता है हमरदार सिर्द सौल हर अज से अपना वादा रहा हम मिलेंगे हर इक मौन पर कर दो कर सकता है, कर दो कर दो. पपू, पपू, अरे चला चपू, अरे मुंपली अलू चले, अरे इतना हो खुश खुले कैसे हो सेना पती, तुम्हारे फरार हो जाने के बाद मेरे सर पर एक बोज था, आज हलका हो जाएगा, सर जिसम से अलग भी हो सकता है तुम ने अपना दमाख, अपनी आत्मा निलाम कर दी और उस निलामी की बोली जीतने वाला है फिरंडी, अंग्रेश, हम बक्वास सुनने के आदी नहीं हैं, बक्वास करने के आदी हो, खामुश साथ ही हो या खुद्दार, शक्ती बहुद्रों की गदर करना जानता है लोग, छुक के आशक्ती, अपनी तलवार से इसका सर अलग करतो तुम हरी आखों की चमक, मेरे दिल का दामन खेशती है जाओ, जाओ, और फुर्सक में अपने आप से पूछना, तो तोलना अपनी आत्मा को और जब असलियत समझ में आ जाए, तो आ जाना करांती के चंडे के नीचे, मिलकर आजादी का सपना साकार करेंगे हाँ यह क्या किया है? हम, क्या किया? आप नहीं जानते, वो आज हमारी जान ले सकता था सेना पतीने हमारी पीश्च पिवार किया है पहले उन खड़्दारों को खतम किया जाएगा जो हिंदुस्तानी होकर हिंदुस्तान से दगा करते हैं ये बंदुखे ये अंग्रेजों का काम बाद में खतम करेंगी सबसे पहले गुना गिन्वा कर मारा जाएगा सेनपती शक्ती क्या कहा रंबा मौसी की तबेद खराब है जी हां वो आपसे मिलना चाहती है और कहा है अकेले ही आए ठीक है हम आभी जलते हैं क्या कहती हो रंबा मौसी अगर तुमने उसे ये कह दिया कि तुम उसकी मा हो तो जानती हो इसका क्या हशर होगा क्या होगा आज राज महल में रहने वाला शक्ति कल गलियां में भटकेगा लो अपनी अमानत यह कपड़ा मैंने उसी दिन से समाल कर रखा है इस कपड़े का दूसरा हिस्सा मैंने पहले भी देखा है अब यही चाहती है न जब वो मेरे सामने आये तो मैं उसे बेटा मानने से इंकार कर दो तुम्हें इंकार करना होगा तुम्हें चनम देने वाली माँ वही गुलाम औरत राधा है राधा आसे तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं अपनी जरूरतों को बुरा करना मैंने बहुत पहले सेख लिया है शक्ति के आने से पहले मुझे यहां से जाना होगा मेरा बेटा सिंदा है मेरा बेटा सिंदा है माँ तेरा बर्दान सिंदा है मुझे इतनी शक्ति देना, मा, कि मैं अपने बेटे से दूर रह सकूँ मुझे शक्ति देना, मा, शक्ति देना शक्ति आगया है, मा मैं कुछ कहने आया हूँ नहीं, मुझे कुछ नहीं सुनना, कुछ नहीं सुनना मैं कहने आएं के, मैं तुम्हारे बेटा नहीं हूँ अगर मैं तुम्हारे बेटा होता तो तुम्हारे यहाथ पत्थर दोड़ दोड़ कर जखमी नहीं होते है तुम्हारी आखों में आसु नहीं होते। तुम जुम सहती रही। और मैं जुम करता रहा। मैं सोने चांदी के बर्तुनों में खाता रहा। और तुम फूकी प्यासी रही। थिकार है मुझ पर। मेरा तुझसे कोई रिष्टा नहीं। कोई रिष्टा नहीं क्या देवी मा के कपड़े के जो टुक्रे सख्षी नहीं कि मैं तुम्हारा बेटा हूं खाओ, देवी मा के जागंदर कहो कि तो मेरी मा नहीं हो नहीं मैं जूटी कस्ते ही खा सकती मा मैं तेरी मा वटे मा मा, मा, अब मेरा ठिकाना राजमाहल नहीं, हाच से मेरा संधार मा के चरुनों में हच जाओ! ले छलो इस गद्दार को पुछ देलाओ, ठोड़ दो मुझे मुहन, हाच सर्दार लटका दो इस गद्दार को फांसी की फंदे पर शक्ति में जान लेनी की हिम्मत है तो जान देने की शक्ति भी है इस मामूली रसी को हम खुद अपने गले में डालेंगे तुर्दा है मेरी मा, अंबे है मेरी मा सर्दार, सर्दार, आज इसको फांसी नहीं दे सकते क्यों? सर्दार, आज रात जागरन है आज की रात तो देवी मा के भजन गाने की रात है देवी मा ने आज इस गद्दार को बचा लिया लेकिन कल मा के दर्सन के बाद इसे फांसी दे दी जाएगी दर्सन? सर्दार, आज आएगी मुंदर, मुंदर मुंदर रादा कर दो को जो खुब मिलाए दुर्गा है मेरी मा, अंबे है मेरी मा दुर्गा है मेरी मा, अंबे है मेरी मा राधा, राधा, तुम, तुम कहा, मुन्ना कहा है, मुन्ना, बड़ा, बड़ा तो भीमा के साथ नजाने कहा खो गया, और चोटा, चोटा, हाँ, छोटा शक्ती, कल तक तो सेना पती था, सेना पती, हाँ, तब का बिछड़ा, कल ही मिला था, लेकिन, लेकिन क्रांतियों से उठा कर ले गया, सरदार, सरदार सिपाई, सुनो राधा ख़र से सुनो, मैं इस वक्त यहाद जा रहा हूँ, लेकिन कल इस वक्त यहाँ, तुम्हें सरूर मिलोगा, आप बहुत खुश है, हाँ, देवी मा का वर्दान मिल गया है, अब देखना लड़का पैदा होगा, आओ, तु, मा, कैसी हो, चीसे तुमकर उठा कर ले गये थे, वो सेना पती मेरा बेटा है, मुझे मेरा बेटा लोटा दो, मैं तो मुद्द से समंदर में था, आज ही लो आज है, मेरे बेटे को उठा ले जाने वाले वह, वहां करांती का निशान छोड़ा था, करांती का निशान, समझ गया, क्या, रादा भावी जिन्दा है, हाँ, आज अचानक सरदार सांगा और रादा भावी दोनों मंदर में मिल गए, सांगा, रादा, ये देवी के करशने के लिए, रिष्टे जोलने लगा, चल्ट! सरदार, हुकम दो, सरदार, आंसु व सरदार की आँखों में, इस कमजोरी का कारण, नहीं मोहन, तुमारा सरदार कमजोर नहीं पल सकता, इस धर्ती से घद्दारी करने मालों को, इस धर्ती पर रहने का कोई अधिकार नहीं, क्रामती की अदालत में, हर घद्दार की सदा मात है, मात! चाहिवो घद्दार, अब नहीं बेटाई क्यों नहीं हो सकता, यह होगा, जानते हो क्रामती के अदालत के कानून अटल है, क्रामती के सिपाही के दिये हुए वचन भी अटल है, कौन सा वचन, कैसा वचन, वो वचन, जो मैंने सेनपती शक्ती की मा को दिया, उससे तुहरा रिष्टा, मेरा रिष्टा, जब मैं मौत के चक्रवियों में फंसा गुआ था ना, तब तब उस अड़त ने, मुझे बीटा कहा, यह रिष्टा है मेरा, क्रांटी के अदालत में हक और इंसाफ के रिष्टे के सरा और को रिष्टा नहीं, इस से पहले के क्रांटी के अदालत रिष्टे खत्म कर देंगे, हम यह अदालत खत्म कर देंगे, हम तुम्हारी जानने सकते हैं, जी, जान तो हम भी ले सकते हैं, इस गदार सेनापती के अगर सेना पती आजाद नहीं किया गया तो लड़ाई होगी और और अगर लड़ाई होगी तो गूलनें चलेंगी अगर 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 सेना पती आज कोई गदार नहीं बचे गा आज कोई गदार नहीं बचे का ऐ को प्रमती की सागन कर दो कर दो कर दो कर दो किले में बंद कर दो इसका फायदा कि लोगों को कांटी वालों से और कांटी वालों को लोगों से प्यार है वो उन्हें बचाने की लीए किले पर हमला recommendation लेंगे पर साबर दाना भाए framing अगर अंग्रेज धोके से हमारे जहाज पर कब्जा कर चुके हैं न तो डरने की कोई बात नहीं दर्शन जी सरदार आज किशन गड़ी में अपने कितने साथ ही जमा हो चुके होंगे आज से दस और हुगे होंगे सरदार तुमने इस तरफ लियाओ आज आत कले और महल पे हमला होगा जी सरदार ठाओ दस हजार के लीड़ा कारी लकोंकदारों का नामन लूशान तक मिटा देंगे कल सूरे निखले से पहले कले पे करांती का जंड़ा लह रहाएगा आज की रात तक जशन मनाने की रात है अब किसी की मान न उजडे अब बच्चों से माना बिच्डे दिल वाले दिल वाले दिल वाले दिल वाले तिरा अपना क्या है अपना क्या है तिरा अपना क्या है राणदीर कांदीर देश की खातिर कामाएंगे देश की खातर कं माएंगे, बोद में इसकी सो जाएंगे दिलवाले, दिलवाले तिलवाले मेरा अर मान क्या है? अरमान क्या है? तिरा ही मान क्या है? एक ही मित्ती एक ही फूजा इसके सिवाना भाए दूजा दिल वाले तिरा राम क्या है तिरा घंशाम क्या है रांधी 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 मर जाएंगे, मिट जाएंगे, मर जाएंगे, मिट जाएंगे, नाम बतन का कर जाएंगे, ओ, नाम बतन का कर जाएंगे दिल वाले, दिल वाले, दिल वाले तिरा आगाज क्या है, आगाज क्या है, तेरा अंजाम क्या है कांदि, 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 कांदि दुश्मन मार के आए, मार के आए, या मित जाए वो माता का लाल केहलाए मावारी जाए बलिहारी जाए मावारी जाए बलिहारी जाए जब देश्पे बेता फून बहाए देश्पे बेता फून बहाए दिल वाली दिल वाली दिल वाली तेरी आन क्या है आन क्या है तेरी संतान क्या है कांटी, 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 कांटी कसम हमें है इस धर्ती की अपने लहू से लिख जाएंगे कांटी, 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 कांटी सर्दार, सर्दार अनर्थ हो गया क्या हुआ? अंग्रेजों ने जेगे जेगे छापे मारकर हमारे बोस से साथी पकर लिये है और अब शाही फोजे इसी तरफ आ रही है और और बच्चे यही रुक जाएं बहते हुए दुश्मन को ईच कजाब पत्थर से दिया जाएगा तो तुम ही सेना पती शक्ती की असली मा हो, हाँ? हाँ, मैं ही हूँ और सांगाव की बीवी, हाँ? आँ अर तुम तुच आहद मेरी जान ले ले लेकर भगवान दिले से छोड़ दे चोड़े इसे इस जवानी के साथा अपने भुड़ा पसे करना चाहती हो पापी यह माँ बनने वाली है अच्छ ची तो इसके पेट में भी देवी का वरदान है हाँ, देवी का वरदान है सपार क्या है? कर्यासत के लोगों की बगावत तो अलग आसपस गाओं के लोग भी क्रांतिकारियों के साथ मिल गए जब उनके ठिकानों पे चापे मारे गए तो बहुत से क्रांतिकारी भाग कर किले के आसपस वारे जंगल में छुप गए कुछ मारे गए और कुछ पकड़ लिए गए लेकिन जो पकड़े गए वो कहा है दर्वाजा खोलो द्राम की जिजाए अब क्या होगा सरदार दूसरे साथियों के साथ साथ रादा भावी और मिनाक्षी को शाही फोजों ने किलें बंद कर दिया है किले पे हमला होगा कि खिले का दर्वाजा तोड़ने के लिए तोप चाहिए है हुजूर यह रही तोप और थोड़ा सा बारूद भी है यह तोप बेकार है जंग लग गया है चगए चगए छेद चलेगी तो फट जाएगी जी नहीं यह तोप चलेगी तो किले का दर्वाजा तूटेगा मगर करीम खान करीम खान करीम खान नहीं जो तोप न पहचाने सरदार यह मेरा कॉल है मेरा वचन है कले का दर्वाजा जरूर तूटेगा लेकिन तोप दर्वाजे तक पहुचेगी कैसे कले के बाहर सपाहियों का सकत पहरा है यह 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 आप मुझ पे छोड़ दीजिए शक्ति जी जैसे ही तुम कले के ऊपर पहुचोगे ना और पिर करें वहां तोप से दर्वाजा उड़ा देगा लेकिन शक्ति केले तक पहुचेगा कैसे शक्ति कल तक सेना पती था वो किले तक पहुचने वाले हर चोर रास्ते से वाकिफ है आहिए आहिए सेना पती जी स्वागत है आपका कर दो देखते नहीं तुम्हारे यूराद की जान खत्र में है फैकदो बंदू के फैकड़ो फैंकती तर्वाजा खोलो दोड़ो अरे जल्दी तर्वाजा खोलो साथियो सिपाईयों से उनके हथियार खील लो भारत तुम्हारा मुन्ना उसी का नाम भारत है वहीं क्रांती है मेरा भारत बेटी बेटी ओ भाहू भारत जिंदा है शक्ति मेरा भारत जिंदा है हां तुम्हारा बड़ा भाई जिनदा है हां मार, सुना ईवराज हमारा भारत जिंदा है भाभी यूवराजी की खातर अच्छी तरह से करना बाहर साथियों को मेरा इशारे का इंतजार है मैं भी आया थी अप्लाए बात दोने तरह से बंद है ये खोलेगा नहीं तूटेगा आप लोग पीसे हच जाओ आप जाओ नहीं कि अपाइब गला नहीं तारोगा जीए तो टोगला नहीं दा रोगा जीए तो टोगला नहीं जोगला जी, जिकें किया है? अलुके पथे, जोगला जी नहीं, दारोगा जी हाह, दारोगा जी, वह देखो क्रांती की फोज क्रांती की फोज है सिफायो, सिफायो इस से पहले कि को आगे बढ़ें हम खोद आगे बन कर उनको खत्म कर देंगे कि यह तो सिर्फ मशाले हैं कहा है कांटी की फोज जरूर को जाल बिचाया गया है जाल इन शाही कुटों से इनकी बंदू का चीन लो हां आपका जा रहे हैं को तर्वाजा टोड़ना है ना करीम खाने मुआ है अजयिए खौब्स की सोचाएंगे या आल्ला मताद दरीम खाँ दरीम खाँ उताँ खबर्दर्श अगा को अपनी जेगे सही लातो सिभाईयो कोई भी दर्मादे के पास आने नपाए चलातो गोलिया फाय भाई अल्ला तुम जानते थे ना कि तोब भट जाएगी दर्वाजे का तूटना जरूरी था करीब मैं जानता था कि ये तोब दर्वाजा तोड़ देगी भाई तुश्मन भी मरने से पहले आखरी खाईश पूछ लेता है तुम तो मेरे भाई हो मेरे सर्दार हो तुम नहीं पूछोगे तुम कहो तो अल्ला दर्वाजा तूट चुका है भाई साथियों को बचा लो ये भाई भाई खुदा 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 साथि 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 बचाये जाएंगे करीमा लेकिन तुम सा साथि तब मिलेगा कहा मिलेगा सर्दार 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 क्या है अंग्रेजी फौज का एक बहुत बड़ा दस्ता उस पहाड़ी की तरफ जा रहा जहां तोपें लगी है क्या वो तोपे चलेंगी तो चारों तरफ बारूद ही बारूद बरसेगा तोपों को खामोश करना मैंने आप इसे सीखा है तुम उस तरफ जाके अपने दूसरे साथियों को खबर करते हैं पर आप आप जाए एक कले की तरफ और मैं जाता हूं उस पहारी पे जहां तोपें लगी हुई है तोपे बार! तुम अधर पहारियों से अंग्रेजी तोपे बारूद वरसÁने के लिए तयार हैं। लेकिन इदर बारूद नहीं.. मत बरसे की चारे तरफ.. मत.. हाााा!! किले के अंदर.. ये सब लोग मारे जाएंगे.. और किले के बाहर मारे जाएंगे.. इनके छुपे हुए क्रांटी, इनके छुपे हुए क्रांटी, हमारे चाहते ही अंग्लेजी फोजों का मशाल के जरीए बारूत बर्साने का इशारा कर देना हुए कर देना हुए हुए थी हुए सब लोग जान बचाने के लिए दीवार से लग जाओ। दीवार से लग जाओ। सर्दार, सर्दार भीमा कहा है? उद्दत हो गई, वो हमें हमेशा के लिए छोड़कर चले गए मगर सर्दार, तुम्हारा बेटा जिन्दा है भारत, वो क्रांती मैंने राधा को भी बताया है कहा है? राधा शक्ती मिनाक्षी कहा है जब? शम्भू सिंगो ने जो रास्ते से महल की तरफ ले गया है सपायों यह आवाज हमारे महराज के कातिल भाई शम्शिर सिंग की है इससे बतला ले ना होगा चलिए हम मैं अकेला ही काफी उन सब के लिए तुम जा अपने साथिं के रक्षा करो अपने भाई के साथ दो यह मेरा हुपन है किस ने महाना हमारे सपायों को शम्शिर बोलो शम्शिर सिंग हमारे महराज का खून किस ने किया था मैं क्षूं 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 टूएं शक्ते, भाया, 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 आप जिसे मा जैसे कहते हैं, वो मा जैसी नहीं, वो आपको जनम देने वाली, आपकी मा शक्ते, हाँ, हम दुन उसी सरदार सांगा के बेटे हैं, हाँ बेटे, ये सच है, मुझे, मुझे भी मा की पत्ती ने बताया, मा, मुन्ना, मुन्ना, बेटे, हाँ, निनाक्षे न कसम देकर हमें यहाँ भेज दिया, और खुद वहीं रह गई, तेरे बाबा के लिए, ये तुन बाबा कहा हैं, आप उनकी चिंता ना खीजिये, शक्ती, बहू, तुम इस हाल में, उनके साथ क्यों नहीं गई, अगर मैं आपको छोड़ कर चली जाती, तो आपके बेटे को क्या जवाब देती, लेकिन, शक्ती और उसकी मा, तुम्हे इस हाल में छोड़ के दै कैसे, तब मैं ठीक थी, मौत तो चारों तरफ है बहू, चलते हैं, आग के इन शोलों से दूर, कहीं तो जगा मिलेगी जहां बच्चे का जनम आराम से हो सकेगा, क्राण को जड़ों बड़ों के इन dang के और ख सकते हैं, तो भिस हैं तो प्ला फम्हे जब तो इसे सब्साएघया चारों के चलते हैं, भ Iständ जहां जगां प्लाद से तो झालता है, जब मैं जहां जों जहां जहां जऺन Servis Cultural ! एफुक्टार अजड़ कर दोड़ बारा दोड़ भारा वजाए जूड़ जूड़ ऑफुक्टार पुड़ कर पोड़ ओूड़ू एख। यहां जरूर कोई आया है Come on soldiers, कोना कोना चान मारो Come on soldiers कोई आपना जरूर कोई आपना का जिए आपना, कोना का जब श्रीयाव भाईया ने ठीक कहा था, मिट्टी तो खून का पहना भी रोकते थी है, इद इदे मिट्टी लगाई, खून बंद हो गया, मुझे भाईया के पास जाना है, तुम भावी को देखो, हाँ, हाँ कुम भाईया थाईया कुम भाईया धुम भाईया! Eheheh! Asla ve kına milak şifetli! Himmet ne harrım! Ciii! बहु हाँ जार भोविनी लासी! मा! बाँ मढार सुरां आईगा गवी दीट रादा । कर दो को? बादा! कर दो कicon कर दो का दो लाँ सब ठीक है, नहां? सब ठीक है, लेका हुआ खुब लेका हुआ लेका हुआ लेका हुआ द covenantS अगंसेजाओ, फोसान snacks हो, घंगो हुए रहां। जब धन्हों होुए जडिए जड़ी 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 अगर मिट्टी से फाइदा पहुंचे तो एक दिन इसका कर्द चुका देना अरे पगले अर्जा तो तु कपका चुका चुका है रे शक्ति चल चले महारा देखती होगी भाबा इंतजार करते होंगे चल भाईया चल शक्ति शक्ति अपने पोते की शकल बिल्कुल वैसी है जैसे जनम की वक्त अपने भारत की थी हाँ अपने सरदार का आज कैसे स्वागत करूंगे अपने अपने कदमों को छोने की इजाज़त दे कर हाँ आज सीने से लग जाओ मेरे सीने से लग जाओ बाबा मेरे सरदार मेरे सरदार इस क्या है ये खून मुनना हाँ बाबा ये खून ये खून भी तो आप ही का है ना हाँ बाबा छोड़ो खून को भूल जाओ इसे बाबा तोपे तोपे खामोश हो गई आज की जंग आज की जंग हम जीत गए बाबा इस जीत का सेरा तुम्हारे सरह वारत नए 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 बाबा शक्ति करीम खां की तरह हमसे बहुत दूर निकल गया है ना बलीदानी बहादर हुआ करते हैं और तुम्हारा सिपाही शक्ति बहादर सिपाही था तुम्हें उसकी खुर्बानी पर फक्र करना चाहिए नास करना चाहिए मुला बाबा अब जाओ बहु के पास जाओ कहा है वो वह उस्तागी में है वो उस्ताग है जाओ अरुए बेटे का चांद समुखणा देखो बाबा अ हां मुन्ना हां भारत मेरे सरदार तुम्हें एक बाब बन गए हो मेरा बाब दादा बन गया है बधाई हो तुम्हारे बदन को ये खुन नहीं दिखना चाहिए बाबा ये लोगत आपकी बदन को मेरे बदन का खुन नहीं दिखाई देगा बाबा मैनाक्षी मैनाक्षी तुम्हारे मेरे गणी तुम्हारे भारत आपकी बदन को जरी तुम्हारे बदन को मैनाक्षी जुत्यार ठीगो न? यहां, तुम्हेल вам? ठीक ही तो हूँ, बिल्कुल ठीक तुम मेरी जिंता मत करना सब ठीक तो है न? सब ठीक है, सब ठीक हो जाएगा मिनक्षी, तुम तुम आराम करो हा, हा, तुम आराम करो, आराम, हामिनक्षी मा, बाबा, बाबा नहीं, तुझे कुछ नहीं होगा तुझे कुछ नहीं होगा, बेटे तुने चुकुछ किया है, देश के लिए किया है मा, मा, अब इस मिट्टी में मिलने का समया आगे है यह तो क्या कह रहा है, यह तो क्या कह रहा है इस मिट्टी में मिलने का वक्त आगे है, मा बेटा, तु बिछड़ा, मिला, और फिर बिछड़ने लगा, फिर बिछड़ने लगा मा, मैं तुझे हर जनम में मिलूगा, जनम जनम में मिलूगा मा अगर तु मुझे मिला भी, तो मैं तुझे पहचानूगे कैसे बेटे मा, जिस किसी के सीने पे गोलियों के निशान देखो न, जिसके गले पर पांसी की रसी का निशान देखो, तुम्हे लेना, समय लेना वही तुम्हारा बेठा है, वही तुम्हारा भारत है. मा, मा, मेरे मा थबे, मट्टी का तिलग नहीं लगाएगी. जय जननी, जय जननी, जय, जय, जय. आज से अपना हादा रहा, हम मिलेंगे हर इक मोल पर. मुल्ह, मुल्ह! ले! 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 आंसू, और आपकी आंको में? अवलाद को खोदूने का खम नहीं इन आंसूं में बहूँ! गमन है, मान है, देश के एक बहादुर सिपाही के अमर हो जाने का, अमर हो जाने का हाँ, कुरांती अमर है, मगर हम अकेले रह गये, हमारा सरदार हमें अकेला छोड़ गया नहीं बहू, न, तुम्हारी गोद में ये नन्ना साक्षी है, कि साक्षी है कि हमारा सरदार हमें अकेला नहीं छोड़ गया, अपनी जगा हमें वो एक सिपाही एक क्रांती और दे गया, हम, हम इसके बदन में क्रांती के तूफान भर गया, मुझे पूरा विश्वास है, कि जिस धरती को हम आजाद न करा सके, उसे याने वाली नसले आजाद कराएंगी, जो काम हम न कर सके, उसे ये पूरा करेंगा, हाँ, ये काम मैं पूरा करूँगा, मा, दादा दी, ये काम मैं पूरा करूँगा, मैं स्पारियो शंबू सिंग, तुम्हारे जनम दिन की खुशी में, तुम्हारे सिपाई नचते बेहोश हैं तुम हो क्यों? तुम्हे चाहिए क्या? बदला किसका बदला? सिर्फ अपने बाप का ही नहीं, बलके हर उस जुल्म का, जो तुमने इस देश पर किया जुल्म और हम ने? हाँ, नई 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 देखो बच्चे, हम नहीं चाहते हम अपने जनम दिन वाले दिन किसी की चान ले शम्भू सिंग, तुम अपने जनम दिन वाले दिन ही मरोगे मेरी प्रतिग्याधी शम्भू, बाप का बदला भीटा लेगा आने वाले हर गद्दार के लिए एक नया क्रांती पैदा होगा ये हमारा संग कल्प है अब बोलो शम्भू सिंग का दिमाग तो थारी तर्वार है अब कोई गद्दार नहीं बचे का शम्भू सिंग इजल्श चर्णक्षार नहीं रिल्टिए है अब को अजड है क्रांटिका इनकलाब का सिल्सिला नए नए रंग नए नए धंग लिए हिंसा से अहिंसा में बदल तब तक चलता रहा जब तक देश आजाद न हुआ क्रांटि जिन्दाबाद इनकलाब जिन्दाबाद Long live the revolution जैहिन